डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का Biology Classes में। आज हम डिस्कस करेंगे नंबर चार लोकोमोशन यानी कि पैरापोडियल टाइप का जो लोकोमोशन है उसके बारे में। अब तक हम तीन प्रकार के लोकोमोशन पढ़ चुके हैं, जिसमें पहला जो लोकोमोशन था वो सूडोपोडियल टाइप का लोकोमोशन था, यानी कि कूटपाद के द्वारा होने वाला गमन। ये मोस्टली प्रोटोजोआ फाइलम के एनिमल्स जो अमीबा है उसमें पाया जा रहा था। दूसरा जो प्रकार था वो सिलरी टाइप का लोकोमोशन था, यानी कि पक्षमाप के द्वारा होने वाला गमन। ये भी प्रोटोजोआ फाइलम के एनिमल पैरामीशियम में पाया जा रहा था। जबकि तीसरा जो प्रकार था वो फ्लैजिलरी लोकोमोशन था, यानी कि कसाब के द्वारा होने वाला गमन, और ये प्रोटोजोआ फाइलम के ही एग्जाम्पल जो यूग्लिना है उसमें पाया जा रहा था। अब हम नेक्स्ट जो लोकोमोशन है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, पैरापोडियल टाइप का लोकोमोशन। ये नंबर चार प्रकार का लोकोमोशन है, parapodial locomotion. इसको हिंदी में बोलते हैं पार्श्वपाद गमन। ठीक है, देखिए जो फाइलम एनिलिडा है उसका जो एग्जाम्पल है नेरीज, उनमें गमन के लिए एक विशिष्ट अंग पाया जाता है जिनको हम पैरापोडिया कहते हैं, यानी कि पार्श्वपाद। और नेरीज जो होता है वो इन्हीं अंग के वजह से लोकोमोशन करता है। साथ ही इनमें जो पैरापोडिया होता है उनके अलावा इसमें सेटा पाए जाते हैं, यानी कि सूख पाए जाते हैं, ये भी इनमें गमन में हेल्प करते हैं। तो इनमें दो प्रकार के जो ऑर्गन्स हैं वो डेवलप हैं जो कि गमन में सहायता कराते हैं। देखिए सबसे पहले इसका जो फाइलम है उसको डिस्कस करते हैं। पैरापोडियल किस प्रकार के फाइलम में प्रेजेंट है। तो फाइलम जो है एनिलिडा, उनके एनिमल्स में इस प्रकार का लोकोमोशन पाया जाता है। और एग्जाम्पल की बात करें तो नेरीज है, ठीक है, नेरीज में पार्श्वपादीय गमन पाया जाता है। इनके जो गमन के लिए अंग है वो पैरापोडिया है, यानी कि पार्श्वपाद, ठीक है। साथ ही इनमें और भी ऑर्गन पाए जाते हैं जो इनको गमन में सहायता प्रदान करते हैं, जैसे कि सेटा, ठीक है, इनको बोलते हैं सूख। तो नेरीज जो होता है वो सूख की हेल्प से भी गमन करता है। हम यहाँ पे दोनों ही हम यहाँ पे दोनों ही जो लोकोमोटरी ऑर्गन है उनको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम इनके स्ट्रक्चर की बात करते हैं, नेरीज के जो गमन अंग है उनकी संरचना की।
देखिए अगर हम स्ट्रक्चर देखें पैरापोडियल की तो इस प्रकार से होगी पार्श्वपाद की संरचना। देखिए जो पार्श्वपाद होते हैं वो पत्ते के आकार के होते हैं, यानी कि पतले, मांसल और चपटे होते हैं, ठीक है। और इनकी संरचना कुछ इस प्रकार से होती है। इसमें दो प्रकार के लोब पाए जाते हैं, ठीक है। जो इसका पृष्ठ सतह होता है, ये वाला सतह पृष्ठ, इस वाले लोब को बोलते हैं अपन यहाँ पे नोटोपोडियम, ठीक है। और इस वाले पृष्ठ को यहाँ पर एक बीचों बीच काले रंग की गहरी पट्टी डिवाइड करती है और ये जो पट्टी होती है वो दोनों ही लोब के बीच में पाई जाती है। जबकि दूसरा जो लोब होगा हमारा वो होगा न्यूरोपोडियल, ये इसके अधर सतह पे प्रेजेंट होता है। इसको भी यहाँ पे काले गहरे रंग की पट्टी जो होती है उसको अलग करती है या डिवाइड करती है। इस पट्टी को हम बोलते हैं एसिकुलम, ठीक है, एसिकुलम। इस प्रकार यहाँ पे पैरापोडियल जो संरचना है वो पत्ती के समान पतली है और मौसल है और इसमें दो पृष्ठ और अधः सतह पे क्या पाए जाते हैं, लोब पाए जाते हैं, ठीक है। दोनों क्या हो गई है, लोब हो गए, पालियाँ हो गई जो कि इसमें प्रेजेंट होती है। पृष्ठ सतह, पृष्ठ सतह पे जो पाले पाई जाती है उसको नोटोपोडियम कहते हैं, जबकि अधर सतह पे जो पाले पाए जाते हैं उसको न्यूरोपोडियम कहते हैं। देखिए जो इनकी एसिकुलम होती है वो यहाँ पर मसल्स के माध्यम से जुड़ी रहती हैं। इस मसल्स को बोलते हैं एसिकुलम मसल्स, ठीक है, जो कि दोनों ही लोब्स के, दोनों ही लोब में क्या होगी, प्रेजेंट होगी। अब बात करते हैं नोटोपोडिया और न्यूरोपोडिया दोनों लोब्स की। तो नोटोपोडिया जो लोब्स हैं और न्यूरोपोडिया जो लोब्स हैं, इन दोनों ही लोब्स में यहाँ पे सब डिवीजन होता है, यानी कि जंबिकाएं निकली होती हैं। इन जंबिकाओं को क्रम से अगर नोटोपोडिया की बात करें तो इसको बोलते हैं सुपीरियर लिंगुला, ठीक है, जो कि नोटोपोडिया लोब की क्या है, जंबिका है। जबकि जो न्यूरोपोडिया है इससे निकलने वाली जो जंबिका होगी उसको बोलते हैं अपन यहाँ पे इनफीरियर लिंगुला। ये यहाँ पर जो लोब्स हैं उनके द्वारा निकली हुई जंबिकाएं होती हैं। नेक्स्ट, नोटोपोडिया जो होता है, नोटोपोडिया जो लोब है, इसके, इसके पार्ट से यहाँ पर एक लोब निकली रहती है, यानी कि एक स्पर्शी उपांग पाए जाते हैं जिन्हें हम डोर्सल सिरस कहते हैं। ठीक है, क्योंकि ये जो उपांग है वो डोर्सल सरफेस के लोब पे निकला होता है, इसलिए इसका नाम क्या है, डोर्सल सर्कस है। इसी प्रकार इसके अदर सतह के लोब की बात करें तो यहाँ पर भी स्पर्शी उपांग निकले रहते हैं जिन्हें हम वेंट्रल सीरस कहते हैं। ठीक है, इस पर इसलिए इस प्रकार जो लोब हैं उनमें स्पर्शी उपांग निकले रहते हैं। साथ ही हम अगर इनके एसिकुलम की बात करें तो इनके जो अंतिम सिरे होते हैं यानी कि स्वतंत्र रूप से यहाँ पर बाल जैसी संरचनाएं निकली होती हैं इस प्रकार से, इन्हें हम सूख बोलते हैं, हिंदी में सूख। ठीक है, इसी प्रकार से जो अदर सतह है न्यूरोपोडिया, इसके स्वतंत्र भाग पे भी क्या होंगे, सूख निकले होंगे। ठीक है, नोटोपोडिया से निकला हुआ जो सूख है वो कहलाता है नोटोकैटे, जबकि न्यूरोपोडियम से निकला हुआ जो सूख है उसको कहते हैं न्यूरोकैटे। ठीक है, ये यहाँ पर पैरापोडियल की संरचना है जिससे जो नेरीज होता है वो गमन करता है। एक चीज़ और जो हमारा पॉइंट है वो पीछे छूट गया है, जो नेरीज है, ठीक है, उसका फाइलम एनेलिडा है, जबकि जो उसकी क्लास है वो उसकी पॉलीकीटा क्लास है। ठीक है, पॉलीकीटा, इसलिए यहाँ पे जो सोक है उसमें नोटोकीटा है और न्यूरोकीटा पाए जा रहे हैं। अब देखिए हमने बताया था जो नेरीज है उनमें गमन के लिए क्या पाए जाते हैं, पैरापोडियल। ठीक है, जिसमें हमने यहाँ पे इसकी संरचना देखी, ये पूरा क्या है, पैरापोडियल है, जबकि इसके आगे वाले भाग में क्या होता है, सूख होते हैं, इसलिए इसमें गमन के लिए क्या पाए जाते हैं, सूख भी पाए जाते हैं, जिनको हम बोलते हैं क्या, कीटा, सूख। देखिए नेरीज के पार्श्वपाद की बात करें तो नेरीज जो है उसके बॉडी के जो आगे वाला पार्ट होता है पेरिस्टोम, और जो बॉडी का अंतिम खंड होता है यानी कि एनल जो सेगमेंट होता है गुदा खंड, उसको छोड़ करके पूरी बॉडी में एक एक जोड़ी पार्श्वपाद की पाई जाती है। जो पार्श्वपाद होता है वो चपटा होता है और मांसल होता है खोखला होता है अंदर से, जो कि देह गुहा से बिल्कुल अटैच होता है। अगर हम इसकी, अगर हम इसके नाम की बात करें तो ये जो पैरापोडिया है पैरा प्लस पोडियम से मिलकर के बना हुआ है। ठीक है, पैरा मतलब होता है यहाँ पे एक्स्ट्रा और पोडियम मतलब होते हैं यहाँ पे फुट यानी कि पाद, यानी कि जो अलग से शरीर में जो एक्स्ट्रा या अलग से शरीर में पाद होते हैं, पैर होते हैं, उन्हें यहाँ पे पैरापोडिया नाम दिया गया है। क्योंकि ये जो पैरापोडिया है वो बॉडी जो स्किन होती है, त्वचा होती है, ठीक है, उनके अतिरिक्त बाहर निकलने के कारण बनती है, जो कि पतली पत्ती के समान दिखाई देती है। इस हैक्सले ने इन संरचनाओं को नेरीज में पैरापोडियल नाम दिया। ठीक है, साइंटिस्ट हैक्सले था जिन्होंने इन संरचनाओं को देखा और पैरापोडियम नाम दिया, जो कि इनमें गमन में हेल्प करती है। नेक्स्ट वीडियो में हम ये जो नेरीज है वो किस प्रकार से लोकोमोशन करता है या इनमें जो मैकेनिज्म है वो किस प्रकार की होती है, उनको डिस्कस करेंगे।